मित्र वो होते हैं जो अपने रिदे की भावनाओं को बाटे तुम्हारे रिदे की पीडा में मेरा भी भाग है सकी अपने भाग की पीडा प्राप्त करने आया हूं तेरी मित्रता पर विश्वास रखो सकी नदी में स्नान करने वाला शुद्ध हो जाता है किन्तु नदी उससे मैली नहीं होती जो भी हुआ सके वो ना तुम्हारा कर्म था और ना ही किसी कर्म का फल वो तो केवल तुम्हारे साथ हुआ एक अकस्मात था कौर्वों के पुराने कर्मों का फल था जो उनके हाथों इतना बड़ा दुशकर्म हुआ क्रम के सिभ्धानत का यही ताथ पर रहे सके अच्छा कारे एधिक अच्छा कारे कर वाता है बरा अधिक से अधिक बुरा कारे करवाता है और गुराई मिग्रसत मनुष्य के लिए तो जीवन ही नर्क बन जाता है सके कि तो पीडा तो मैं भूमे उगोवित तो उस पीडा का त्याग करो सके हस्तिनापुर में जो तुम्हारे साथ हुआ था वो तुम्हारा कर्म नहीं करो कि तो उस घटना को तुम जो क्रतिभाव दोगी वो तुम्हारा कर्म अवस्य बने तुम यदि अपने मन को दुख और बैर से भर लोगी तो तुम्हें भी नर्क का अनुभव होगा और उनके कि ये दुशकारियों के लिए तुम क्यों नर्क भोगना चाहती हूँ बैर का त्याग कर दो सके मन को निर्मल कर लो नदी में जो मैल जाता है नदी उसे समुद्र में उडेल देती स्वेम स्वच हो जाती है तुम भी अपनी पीडाओं को परमात्मा में उडेल दे परमात्मा तो सारे संसार की पीडाओं को अपने भीतर समा लेने के लिए सदाए सज अर्थात गुरू सभा को क्षमा कर दूँ आ सके क्षमा कर दूँ अन्यथा प्रतिशोद में भसी रहोगी न्याय नहीं कर पाऊगी प्रतिशोद दुशकर्म न्याय सतकर्म भेत क्या हुआ गोविन भेत क्या हुआ गोविन अरे वर्थ की चक्र वर्थिन साम्राग नहीं के साथ जिनों ने इतना बुरा बरताव किया जगत की सामान निस्त्रियों की क्या स्थिती करेंग विचार करो सकी अपनी पीडा में संसार की पीडा को देखो अपने दुखों को संघर्ष बना लो एक बात समझ लो सके जो केवल अपनी पीडाओं को गले से लगा कर जीता है वो निर्बल बन जाता है किन्तु जो वेक्ती सारे समाज की पीडाओं को अपने हृदे से लगा कर जीता है वो बल्वान बन जाता है केवल अपनी पीडा का विचार करना जुश्कर्म किन्तु सारे संसार की पीडाओं का उपाए ढूंडना सथकर्म आँ सके मैं तुमसे कहता सबसे पहले दुर्योधन को शमा कर दो वही उसकी विनाश की और प्रथम चरण होगा और फिर दुर्योधन जैसे अन्य दुष्टों का विनाश करके संसार को स्वच करने का उपाए ढूंडना केवल अपने लिएने संसार के समाज के निर्बल स्त्री पुर्शों के उधार के लिए युद्ध करो परमार्थ के लिए किये गए युद्ध में चाहे कितनी भी इंसा क्यों ना फिर भी वो धर्म युद्ध कर पाओगी ये कार हां गोवेंद मेरे रिदय में अंधकार था किन्तु आपने वहां ग्यान का दीपक जलाया है कर दो कर दो